नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए आज हम डिस्कस करेंगे 16 November का The Hindu न्यूज़पेपर और पीआईबी का इंपॉर्टेंट Current Affairs. लीजिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे Nova India international science festival 2023 Faridabad Haryana के यहाँ पे, और थीम जो है science and technology public outreach in Amrit Kaal, याद रख सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे सीबीडीटी के जो चेयरमैन है नितिन गुप्ता और सीबीआईसी के जो चेयरमैन है संजय अग्रवाल। देखिए इनके नाम के साथ साथ आपको इनका जो फुल फॉर्म है सीबीडीटी, जैसे कि central board of direct taxes और CBIC central board of indirect taxes and customs, ये भी पता होना चाहिए अगर आप बैंकिंग एग्जाम की तैयारी करते हैं। दूसरा हम यहाँ पे बात करेंगे एन शंकरैया। देखिए इनकी डेथ हो जाती है रिसेंटली और ये one of the founding member है सीपीआई मार्क्सिस्ट, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करेंगे सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी के बारे में। बहुत important, very very important authority, क्योंकि देखिए रिसेंटली बहुत सारे कोचिंग सेंटर दिल्ली में उनके ऊपर बिल्कुल शिकंजा कसा गया, तो बिल्कुल आपको पता होना चाहिए सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी के बारे में कि ये एक रेगुलेटरी बॉडी है, इस्टेब्लिश किया जाता है 2020 में बेस्ड ऑन कंज्यूमर प्रोटेक्शन जो एक्ट है 2019 के तहत। इसका मेनली काम है प्रमोट करना, प्रोटेक्ट करना, इन्फोर्स करना जो राइट है कंज्यूमर्स के उनको, ठीक है। नोडल मिनिस्ट्री के बारे में बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स, ये बेसिक चीज़ें ध्यान में बिल्कुल आपको रखनी है। नेक्स्ट हम यहाँ पे गाइस बात करेंगे Kozhikode is the first city of literature in India, पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं तो ये भी पता होना चाहिए। और कोझिकोड के बारे में बात करें तो ये केरला में पड़ता है और वर्ल्ड सिटी डे ते 31 अक्टूबर को मनाया जाता है। यूनेस्को का जो क्रिएटिव सिटी नेटवर्क है बिल्कुल उसके अंदर तहत ये सारी चीज़ें आती हैं। तो देखिए यूनेस्को का जो क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क है उसको क्रिएट किया जाता है 2004 में, और ये जो है यूनेस्को का जो क्रिएटिव सिटी नेटवर्क है ये हमारे जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, गोल नंबर 11 उसको भी पूरा करता है। इसके तहत सात जो फील्ड है उनके नाम बिल्कुल पता होना चाहिए। क्राफ्ट एंड फोक आर्ट है, मीडिया, मीडिया आर्ट है, फिल्म डिज़ाइन है, गैस्ट्रोनॉमी है, लिटरेचर है एंड म्यूजिक, तो पता होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए ट्राइबल बॉडी डिक्लेयर करती हैं self rule in a few district of Manipur में, कि हमारा ही अपना खुद का रूल होगा, ऑफिसर होंगे हमारा सीएम, मतलब ऐसी चीज़ें हमारे वहाँ पे अपनी हो, ऐसा ही सेल्फ रूल ट्राइबल बॉडी ने डिक्लेयर करा मणिपुर के कुछ डिस्ट्रिक्टों में। नेक्स्ट बात करेंगे फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के बारे में। देखिए ये एक इंटरगवर्नमेंटल बॉडी है, स्टैब्लिश की जाती है 1989 में by G seven member states के द्वारा, ठीक है, और India जो है इसका मेंबर बनता है 2010 में, ये आपको ध्यान में रखना है। Headquarter financial action task force का पेरिस फ्रांस में है। मेनली इसका एम, एम है कम्बैट करना जो मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस होते हैं या फाइन टेररिस्ट जो फाइनेंसिंग के, उन सब चीज़ों की देखरेख, उनकी एक्टिविटियों पे ध्यान रखना। नॉर्थ कोरिया, ईरान और म्यांमार जो है ब्लैक लिस्ट हैं फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की जो लिस्ट होती है उसमें, तो ये आपको वेरी इंपॉर्टेंट ध्यान में रखना है। इसी के साथ देखिए अगर आपका कोई सजेशन, कोई सुझाव रहता है, नो डाउट आप हमें कमेंट या मेल कर सकते हैं। मिलेंगे नए दिन के साथ, तब तक के लिए have a awesome day.